दोस्तों स्वागत है आप सबका India number one fantasy cricket Guru YouTube channel पर। गाइस आज इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच में चल रही वनडे सीरीज़ का तीसरा और आखिरी वनडे मैच शाम को साढ़े पाँच बजे खेला जाएगा। तो हम यहाँ पर बात करेंगे इस मैच के बारे में कि जब दोनों ही टीमें इस मैच को खेलने के लिए मैदान में उतरेंगी तो कौन कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो आज दोनों ही टीम्स की प्लेइंग इलेवन का हिस्सा होंगे। और साथ ही साथ गाइस आज आपकी फैंटेसी की टीम में दोनों ही टीम की तरफ से किस किस प्लेयर का होना चाहिए जिससे कि आप इस मैच में पिछले मैच की तरह लाखों रुपए विन कर सको। आपको याद होगा पिछला मैच यानी कि जो दूसरा वनडे मैच था उसमें क्लियरली मैंने आपको बोला था कि देखो भाई मोहम्मद रिजवान है ना पीएसएल में बहुत मारता होगा, बट यहाँ पर मोहम्मद रिजवान की दाल नहीं गलने वाली है, तो हमें लेना है फिलिप साल्ट को। तो पिछले मैच में सब लोगों ने लिया रिजवान को, हमने लिया फिलिप साल्ट को और फिलिप साल्ट ने साठ बनाए, एक तरफा विन करवा के चला गया। और एक और चीज़, पहले मैच में हसन अली को विकेट नहीं मिला था तो मैक्सिमम लोग हसन अली को ड्रॉप कर रहे थे पिछले मैच में, लेकिन मैंने आपको क्लियरली बोला था कि देखो हसन अली को आज ड्रॉप नहीं करना है। तो हसन अली को हमने अपनी टीम में लिया और हसन अली ने पाँच विकेट लिए और प्लस में पैंतीस रन के आसपास बनाए और एक तरफा विन करवा के चला गया। तो लगभग क्लीन स्वीप रहा था पिछला मैच। तो गाइस आज आप इस मैच में कैसे क्लीन स्वीप करोगे, कौन-कौन से आज ऐसे प्लेयर हैं जो परफॉर्म करने वाले हैं और कौन-कौन से प्लेयर ऐसे हैं जो आज आपकी फैंटेसी की टीम में होने चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। अगर आपने ये वीडियो पूरा देख लिया, सिर्फ 12 मिनट का वीडियो है, अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया तो मैं गारंटीड बोलता हूं कि आपका लॉस नहीं होगा। सिर्फ 12 मिनट आपने देने हैं। और गाइस एक चीज़ और आपको बता दूं, यहाँ पर मैं आपको प्रिडिक्शन करूंगा, यहाँ पर मैं आपको एनालाइज करूंगा, यहाँ पर मैं आपको हर एक प्लेयर के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन सा प्लेयर परफॉर्म करेंगे, कौन-कौन से नहीं करेंगे। लेकिन जो मेरी फाइनल टीम है, जिसके साथ मैं खेलता हूँ, जिसके साथ मैं रोज़ाना विन करता हूँ, अगर मैं अपनी विनिंग्स की बात करूँ तो इस वक्त मेरा प्लेयर स्पॉट का वैलेट बैलेंस लगभग लगभग 2 करोड़ रुपए है। तो अगर आप मेरी तरह विन करना चाहते हो तो मेरी टीम अगर आपको लेनी है तो भाई मेरी टीम मिलेगी आपको एग्जैक्ट 5 बजे इस मैच की, यानी कि टॉस के तुरंत बाद। कहाँ पर मिलेगी? टेलीग्राम पर। तो टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए सबसे पहले तो आपके फ़ोन में टेलीग्राम ऐप को होना चाहिए, अगर नहीं है तो इंस्टॉल कर लीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद। अब टेलीग्राम ऐप अगर आपने इंस्टॉल कर लिया है तो उसके बाद आप क्या करें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएँ और वहाँ पर मैंने टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर जाकर के टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। Fantasy cricket guru Telegram channel है, लगभग 5 लाख लोग पहले ही जुड़े हुए हैं, आप भी जुड़ जाइएगा और आप भी उन विनर्स में शामिल हो जाइएगा जो रोज़ाना विन कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ सभी लोग जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे। और गाइज अगर लिंक से ज्वाइन ना हो तो आप टेलीग्राम ऐप पे जाना और सर्च करना at the rate F C G official, आपको चैनल मिल जाएगा at the rate F C G official. तो गाइज मैं बात कर रहा था इस मैच के बारे में।
तीसरा मैच है तेरह जुलाई, यानी कि आज शाम को साढ़े पाँच बजे खेला जाएगा। कहाँ पर खेला जाएगा? ये खेला जाएगा बर्मिंघम में। अब बर्मिंघम का एक रिकॉर्ड रहा है, यहाँ पर अच्छा खासा स्कोर बनता है। क्यों बनता है मैं आपको आगे दिखाऊंगा। देखिए वेदर की बात करूं तो पिछले मैच में मैंने आपको बोला था कि बारिश होगी, आज बोल रहा हूं बारिश हो सकती है बट कम चांस है पिछले मैच के मुकाबले में। अब पिच आपको बोल ही रहा हूं कि भाई बैटिंग फ्रेंडली है और थोड़ा सा पेसर्स को यहाँ पर डोमिनेट करती है। बाकी एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपने इस मैच में अच्छा खासा अमाउंट विन करना है ग्रैंड लीग में, आपने लखपति बनना है इस मैच में, तो भाई माई इलेवन सर्कल अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो आप नहीं बन पाओगे, क्योंकि एकमात्र ऐसी एप्लीकेशन है जो कम एंट्री फीस लेकर के बहुत सारा आपको पैसा देती है। माई इलेवन सर्कल पच्चीस पच्चीस लाख रुपए देती है फर्स्ट रैंक पे आने को, और वीकली ये एक करोड़ रुपए का प्राइस देती है। तो अगर आपने अभी भी माई इलेवन सर्कल को इंस्टॉल नहीं किया है तो भाई इस वीडियो को देखना, डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में लिंक दिया हुआ है, आप जाना और साइन अप कर लेना। साइन अप करना ज़रूरी है, क्योंकि ज़रूरी इसलिए अगर आपने करोड़ रुपए जीतने एक रुपये में, दस रुपये में, पच्चीस रुपये में और कम कंपटीशन में, तो भाई करोड़पति बनने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा ना। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप डिस्क्रिप्शन में जाना, comment सेक्शन में जाना और my eleven circle app install कर लेना। अगर आप मेरे लिंक से साइनअप करते हो जो मैंने डिस्क्रिप्शन और comment सेक्शन में दिया हुआ है, तो आपको पंद्रह सौ का बोनस प्लस में फर्स्ट डिपॉजिट पे ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर वीकली करोड़पति कॉन्टेस्ट, ये उपकार शाह हैं, इन्होंने एक करोड़ रुपये जीते हैं। तो यहाँ पर आपकी भी फ़ोटो हो सकती है, बस आपने करना क्या है, आपने माई इलेवन सर्कल को इंस्टॉल करना है। तो उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो को देखने के बाद माई इलेवन सर्कल जरूर इंस्टॉल करोगे और यहाँ पर आप इस मैच में टीम बना करके अच्छा खासा अमाउंट विन करोगे। गाइस मैं बात करता हूँ ग्राउंड के बारे में, तो यहाँ का अगर हम देखें तो पचपन मैच टोटल खेले गए हैं, पचपन से चौबीस बैटिंग वाली टीम ने और तीस फील्डिंग वाली टीम ने जीते। बाकी एवरेज स्कोर यहाँ का दो सौ तैंतीस का रहा है और हाई स्कोर जो रहा है वो चार सौ आठ का रहा है, इंग्लैंड की टीम ने बनाए थे और मेरे हिसाब से ये पाकिस्तान के अगेंस्ट ही बनाए थे। उसमें एलेक्स हेल्स ने एक बहुत बहुत बड़ी इनिंग खेली थी, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है बट मुझे थोड़ा याद आ रहा है कि चार सौ के प्लस एक बार इंग्लैंड की टीम ने बनाए थे पाकिस्तान के अगेंस्ट, तो शायद ये वही मैच है। और लोवेस्ट स्कोर रहा है ऑस्ट्रेलिया का, सत्तर रन बनाए हैं। बाकी आगे हम देखें तो आखिरी के चार मैच आपको दिखेंगे, मैं आपको मोटा मोटी बता देता हूँ ज़्यादा लंबा ना करते हुए। चार में से तीन मैच, दो मैच में तीन सौ के प्लस टोटल रहा है, लगभग साढ़े तीन सौ का, और दो मैच में दो सौ चालीस के आसपास का टोटल रहा है। और अगर हम विकेट्स की बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे एक मैच में टीम ऑल आउट हुई है पहले बैटिंग करते हुए, एक मैच में नौ विकेट गिरे हैं, एक मैच में सात विकेट गिरे हैं, एक मैच में छः विकेट गिरे हैं, मतलब कि अच्छे खासे विकेट भी गिर जाते हैं। और अगर हम टोटल विकेट देखें चार मैच में, तो चार मैच में टोटल पचास विकेट गिरे हैं, मतलब कि अस्सी विकेट में से पचास विकेट गिरे हैं, जिसमें से इकतालीस विकेट पेसर्स ने लिए हैं और आठ विकेट सिर्फ स्पिनर्स को मिले हैं। तो ये चीज़ अब आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आपकी टीम में पेसर कितने होने, स्पिनर कितने होने। तो पेसर को इकतालीस मिले हैं, स्पिनर्स को आठ मिले हैं, तो उसी हिसाब से आप टीम बनाइएगा। बाकी गाइस आपका फ्री गिव क्वेश्चन है कि आज बाबर आजम जिनको पाकिस्तान के लोग लीजेंड कहते हैं, लेकिन सिर्फ जिम्बाब्वे के अगेंस्ट आज बाबर आजम कितने रन बनाएंगे? तो आपने थोड़ा सा माइंड दौड़ाना है कि ये जिम्बाब्वे है या इंग्लैंड है, तो इसके अगेंस्ट बाबर कितना बना सकते हैं। और सेकंड क्वेश्चन भी सुनना है आपने, आगे क्वेश्चन और आएगा। दोनों क्वेश्चन का सुनने के बाद आपने वीडियो को लाइक करते हुए, अगर लाइक नहीं किया अभी तक तो भाई लाइक कर दीजिए, आपका प्यार थोड़ा सा चाहिए होता है। अगर आप प्यार देते रहते हो तो मैं वीडियोस बनाते रहता हूँ, तो उम्मीद करता हूँ सभी लोगों ने लाइक कर दिया होगा। कुछ भी टाइम नहीं लगता यार, आप नीचे देख रहे हो, जस्ट आपको क्लिक करना लाइक के बटन पर। उम्मीद करता हूँ सभी लोगों ने लाइक कर दिया होगा। और अब आपने करना क्या है, ये क्वेश्चन सुन लिया, अगला क्वेश्चन सुनना है, उसके बाद हैशटैग्स यूज़ करते हुए आपने आंसर कर देना। अगर आपका सही आंसर हुआ तो आप फ्री में फिफ्टी थाउजेंड विन कर लोगे। हेड टू हेड देखें तो पाकिस्तान बहुत पीछे है, पचपन इंग्लैंड की टीम, बत्तीस पाकिस्तान। और जो पिछला हेड टू हेड मैच रहे हैं इस सीरीज़ में दो मैच हैं और दो मैच में आप देखोगे इधर से विंस और साल्ट सेकंड मैच में चले हैं, पहले मैच में मलन और क्रॉली, मतलब कि बैटिंग में इंग्लैंड की तरफ से दोनों मैच में दो अलग अलग प्लेयर ने परफॉर्म किया है। बॉलिंग में महमूद ने पहले मैच में भी दो चार विकेट लिए, दो दूसरे मैच में दो विकेट लिए, ओवरटन ने पहले मैच में दो लिए, सेकंड मैच में दो लिए, और आपके पाकिस्तान ने पहले मैच में दो लिए और सेकंड मैच में दो लिए। और ग्रोजरी ये सबसे मस्त प्लेयर लग रहा भाई, बहुत ही अच्छा ऑलराउंडर है, तीन विकेट चालीस रन। इस मैच में भी लगभग सभी के पास ही होने वाला है और मैक्सिमम लोग इसको कैप्टन भी बनाएंगे। तो ये पिछला मैच है। बाकी पाकिस्तान की तरफ से यार जो पिछला परफॉर्मेंस रहा है ना उसकी बेस पे कोई प्लेयर परफॉर्म कर ही नहीं रहा सिवाय हसन अली के। तो वो फ़खर भी ठीक ठाक लड़ रहा है, बाकी बाबर फ्लॉप, आपका शदाब भी फ्लॉप, इमाम भी फ्लॉप। तो आप पिछले रिकॉर्ड की बेस पे शायद अगर टीम बना रहे हो तो कहीं ना कहीं आप भटक भी सकते हो। तो इसलिए अभी रिसेंट जो फॉर्म चल रहा है इस सीरीज़ में उसको ध्यान में रखते हुए आप थोड़ा सा रिस्क लेते हुए टीम बना लीजिएगा। ये इंग्लैंड का स्क्वाड है, इसमें जेम्स विंस सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर में से एक हैं। हालांकि जैक क्राउली थोड़ा सा ऊपर ज़रूर आते हैं, बट जेम्स विंस एक्सपीरियंस्ड है और वनडे क्रिकेट के बहुत अच्छे प्लेयर हैं। अब उसके बाद हम देखेंगे प्लेइंग इलेवन। तो आपको बता दूं कि ये तीसरा वनडे मैच है, इंग्लैंड की टीम सीरीज जीत चुकी है, बट जो दस पॉइंट है भाई, जो दस पॉइंट है उनके लिए इंग्लैंड की टीम ये मैच खेलेगी। हालांकि इंग्लैंड एक छोटा मोटा चेंज कर सकती है, लेकिन दस पॉइंट को देखते हुए थोड़ा सा कम ही चेंज करेगी। लेकिन फिर भी अगर कोई छोटा मैच चेंज हो जाता है मैं आपको Telegram पे बता दूंगा कि आपने इस प्लेयर को लेना लेने लेना। फिलहाल जो प्लेइंग इलेवन है मेरे हिसाब से कोई चेंज नहीं बनता है प्लेइंग इलेवन में। Philip Salt, David Miller opening करेंगे, उसके बाद जैक क्राउली है, जेम्स विंस है, बेन स्टोक्स है, जॉन सिम्पसन है, लेविस है, उसके बाद क्रैग ऑर्टन है और कार्स है, साकिब महमूद है, मैट पार्किंसन है। तो ये इनकी प्लेइंग इलेवन होनी चाहिए इस मैच में। बाकी कार्स के यहाँ पर ये किसी और प्लेयर को खिला सकते हैं। अब पाकिस्तान का देखो भाई, पाकिस्तान में मतलब क्या है, कोई है आपको दिख रहा है पाकिस्तान में भरोसेमंद बल्लेबाज? बाबर आजम है। अगर जिम्बाब्वे की टीम होती तो मैं मान सकता था कि बाबर आजम सेंचुरी मार देगा, बट ये इंग्लैंड की टीम है, हो सकता है चल जाए, बट चांसेस थोड़े से कम हैं। मोहम्मद रिजवान, मेरे हिसाब से मोहम्मद रिजवान को इस मैच से बाहर कर दिया जाएगा। सरफराज को लाया जा सकता है इस मैच में, क्योंकि मैं आपको बता ही रहा हूँ, पहले मैच में बताया, सेकंड मैच में बताया कि मोहम्मद रिजवान टी ट्वेंटी में अच्छा खेलते हैं, बट वनडे में इनका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। इधर आपके देखो इमामुल हक इस सीरीज़ में पूरी तरीके से फ्लॉप है, बट इनकी जगह पर किसी प्लेयर को अगर लाएंगे भी तो किसको लाएंगे, ऑप्शन ही नहीं है कोई, तो मजबूरी हो जाती इमाम को खिलाने की। और फ़खर ज़मान है, फ़खर ज़मान की जगह तो पक्की है, शोएब मकसूद भी लगभग खेलेंगे। मोहम्मद हसनैन शायद खेल जाएँ बट चांसेस कम है। अब्दुल्ला शफीक बहुत मुश्किल है। शादाब खान ठीक ठाक कर रहे हैं। उसके बाद फ़हीम अशरफ, इनको बाहर किया जाएगा और इनकी यहाँ पर या तो मोहम्मद नवाज़ या फिर मोहम्मद हसनैन। उसके बाद सऊद शकील है, सऊद शकील ने यार बड़ा मस्त डेब्यू किया है, सेकंड मैच में ही फिफ्टी प्लस एक रन एक विकेट। अब उसके बाद आप देखो पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन। गाइस पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन में दो चेंज मेरे हिसाब से होंगे, एक तो सरफराज को लाया जा सकता है रिजवान की यहाँ पर, और दूसरा फ़हीम को ड्रॉप करके मोहम्मद नवाज़ या हसनैन को खिलाया जा सकता है। अब अगर कोई भी प्लेयर चेंज होगा, जो भी प्लेयर आएगा उसके हिसाब से मैं आपको टेलीग्राम पर बता, बता दूंगा। तो फिलहाल हम बात कर लेते हैं यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन की। तो सेकंड आपका क्वेश्चन है फ्री गिव अवे का, वो है कि आज बेन स्टोक्स माई इलेवन सर्कल पे कितने पॉइंट देंगे। अब गाइस देखो, माई इलेवन सर्कल का पॉइंट सिस्टम है थोड़ा सा अलग, वो Dream11 का जैसा नहीं है। तो अगर आपने सही आंसर करना है, आपने थोड़ा सा मतलब जीतना है पचास हज़ार रुपये, तो थोड़ी सी मेहनत तो करनी होगी। तो अभी जाइएगा इस वीडियो को देखने के बाद डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में माई इलेवन सर्कल को ऐप को इंस्टॉल करिएगा और वहाँ पर जो आपका बजट है उसके हिसाब से आप डिपॉजिट करके खेल सकते हो। बाकी पॉइंट सिस्टम ज़रूर देखना कि यहाँ का पॉइंट सिस्टम कैसा है, थोड़ा सा अलग है और उसी का बेनिफिट यहाँ पर मिलता है और उसी की वजह से अच्छा खासा अमाउंट विन कर लेते हैं। तो पॉइंट सिस्टम का सबसे पहला बेनिफिट ये होगा कि आप इस वीडियो में बता सकोगे कि बेन स्टोक्स आज कितने पॉइंट देंगे। अब गाइज बात करें हम यहाँ पर head to head top performer की, तो सरफराज टॉप पर आते हैं, हालांकि उनको खिलाया नहीं जा रहा है। बाबर आजम सेकंड पर आते हैं, स्टोक्स थर्ड पर आते हैं, फ़खर फोर्थ, इमामुल हक फिफ्थ। एक ही प्लेयर है जो इसमें परफॉर्म कर सकता है वो है बाबर, बाकी फ़खर के भी चांसेस थोड़े से कम है। हसन अली सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले बॉलर्स में हैं, बारह मैच में उन्नीस विकेट लिए इंग्लैंड के अगेंस्ट। शाकिब ने दो मैच में छः लिए जो कि सेकंड पे आ गए हैं। बाकी अगर हम बात करें मेरी माई इलेवन सर्कल टीम के बारे में, तो गाइस मेरी माई इलेवन सर्कल की टीम देखिए, थोड़ा सा अलग सी टीम है। इसमें मैंने फिलिप साल्ट को विकेट कीपर लिया हुआ है, Rizwan dropped, Babar Azam, Zak Crawley, David Malan, ये मेरे तीन बैट्समैन हैं। आप जेम्स विंस को ट्राई कर सकते हो शाहीन या हसन अली में से किसी एक को ड्रॉप करके। और मैं थोड़ा सा यहाँ पर ऑलराउंडर को ज़्यादा प्रीफर कर रहा हूँ पाकिस्तान के बैट्समैन से ज़्यादा, सऊद शकील। देखो बैटिंग सबकी आनी है पाकिस्तान में, पाँच छः सात सबकी आनी है, ठीक है। तो क्यों ना मैं ऑलराउंडर से थोड़ा सा बॉलिंग का भी फ़ायदा उठाऊं, तो मैं सऊद शकील के साथ जा रहा हूं ऑलराउंडर में। बाकी आप चाहो तो फ़खर के साथ जा सकते हो, या फिर आप चाहो तो शादाब के साथ जा सकते हो, या फिर आप चाहो तो इमाम के साथ जा सकते हो। उसके बाद लेविस को मैंने लिया हुआ है और शादाब खान को लिया हुआ है। फिर मैंने क्रैक ओवरटन, शाहीन अफरीदी, हसन अली और साकिब महमूद। अब आप एक देखोगे सरप्राइज़, यहाँ पर मैंने बेन स्टोक्स को ड्रॉप किया है टीम में से, मतलब बेन स्टोक्स की यहाँ पर मैं शादाब के साथ जा रहा हूँ।
देखो अब मैं आपको बता दूं, अगर इंग्लैंड पहले बैटिंग करेगी तो मैं बेन स्टोक्स को टीम में लूँगा शदाब को ड्रॉप करके। अगर इंग्लैंड चेज़ करती है, बाद में बैटिंग करती है, तो फिर मैं बेन स्टोक्स को टीम में नहीं लूँगा, फिर मैं लूँगा शदाब को। तो सिंपल सा फंडा है, क्योंकि अगर इंग्लैंड चेज़ करेगी तो मेरे हिसाब से पाकिस्तान उतना बड़ा टारगेट देगी नहीं, और उस टारगेट को इंग्लैंड के जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं शायद वो आराम से चेज़ कर लेंगे। तो बेन स्टोक्स की बैटिंग आने की चांस कम है, और अगर आएगी भी तो बहुत कम बैटिंग आएगी सेकेंड इनिंग में, और हो सकता है आए और आउट होके भी चले जाएं। तो इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा चांस है कि शायद शदाब खान अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं अगर इंग्लैंड पहले बॉलिंग करती है। तो गाइज़ ये होगी मेरी टीम, उम्मीद करता हूँ आप इससे एक अच्छी टीम बनाने में ज़रूर कामयाब होंगे। बाकी गाइज़ अगर आपने अभी भी वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई थोड़ा सा प्यार दे दो ताकि आप इस मैच में अच्छा खासा अमाउंट विन कर सको। एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, इस मैच में जो आपके सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर आज होंगे वो है बाबर आजम, और इसके अलावा आपके जैक क्राउली और आपके शाहीन आफरीदी के साथ साथ साकिब महमूद। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं जिनको आज आप अपनी टीम से ड्रॉप नहीं करोगे। तो 12 मिनट बोला था मैंने, 13 मिनट का वीडियो हो गया। तो उम्मीद करता हूँ जिन लोगों ने 13 मिनट पूरा वीडियो देखा है वो आज धमाल मचाएंगे। बाकी गाइस जाओ, जिन्होंने मेरी टीम चाहिए अभी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, एकदम फ्री है, फ्री में टीम्स मिलती हैं। जाइएगा अभी लिंक से जाकर के ज्वाइन कर लीजिएगा, और लिंक से ज्वाइन ना हो तो आप टेलीग्राम पर सर्च करना at the rate F C official, आपको चैनल मिल जाएगा। जिन्होंने माई इलेवन सर्कल को इंस्टॉल नहीं किया, जाकर के इंस्टॉल करके साइन अप करके वहाँ पर पंद्रह परसेंट बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश का फ़ायदा उठाते हुए अच्छा खासा अमाउंट डिपॉजिट करके विन कर लीजिएगा।